नमस्कार, Jharokha चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं class 12 की किताब abhivyakti our madhyam से जनसंचार और माध्यम के इम्पोर्टेंट question answer. तो चलिए शुरू करते हैं class 12 का सिलेबस से जनसंचार और माध्यम से जुड़े हुए इम्पोर्टेंट question answer.
तो चलिए शुरू करते हैं जनसंचार और माध्यम पर केंद्रित प्रश्न और उनके उत्तर। प्रश्न पहला है, संचार शब्द की उत्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं? इसका उत्तर है, संचार शब्द का अर्थ है फैलना। इस शब्द की उत्पत्ति चर शब्द से हुई है और चर शब्द का अर्थ होता है चलना। दूसरा है, जनसंचार से आप क्या अभिप्राय समझते हैं? उत्तर है, जनसंचार से अभिप्राय है दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में सूचनाओं का, विचारों का और संदेशों का आदान प्रदान होना। और अब प्रश्न तीसरा, संचार और जनसंचार के माध्यमों के बारे में आप क्या जानते हैं? उत्तर है, संचार और जनसंचार के बहुत से माध्यम हैं, जैसे समाचार पत्र, पत्रिकाएं, telephone, mobile, internet, fax, radio, television, cinema आदि। और अब प्रश्न चौथा, संचार के प्रमुख तत्व कौन से हैं? तो इसका उत्तर है, संचार के प्रमुख तत्व हैं स्रोत, संदेश, शोर, डिकोडिंग और फीडबैक वगैरह। प्रश्न पांचवा है, संचार प्रक्रिया की शुरुआत कब होती है? तो इसका उत्तर है, संचार प्रक्रिया की शुरुआत तब होती है जब स्रोत या संचारक एक उद्देश्य के साथ अपने किसी विचार को, संदेश को या फिर समाचार को किसी दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना चाहता है। अब है प्रश्न छठवां, सफल संचार के लिए सबसे जरूरी तत्व क्या है? तो इसका उत्तर है, सफल संचार के लिए सबसे जरूरी तत्व है संदेश ग्रहीता की भाषा, यानी जो व्यक्ति हमारे द्वारा भेजे गए संदेश को ग्रहण कर रहा है वह इसकी भाषा को, वह उस कोड से परिचित होना चाहिए उसे जिसमें संदेश भेजा गया है।
अब है प्रश्न सातवां, संचार के प्रकार बताइए। उत्तर है कि संचार के अनेक प्रकार हैं, जैसे मौखिक और अमौखिक संचार। <clears throat> मौखिक संचार होता है कि जब हम किसी से अपनी बात कहकर, बताकर, बोलकर, भाषण दे करके, सूचना दे करके जब हम कोई बात दूसरों तक पहुंचाते हैं तो मौखिक संचार है। <coughs> सॉरी। अमौखिक संचार वह है जो हम मुख का प्रयोग जिसमें नहीं करते, किसी अन्य साधन का करते हैं। फिर अंतर्वैयक्तिक संचार, अंतर्वैयक्तिक संचार समूह। अंतर्वैयक्तिक संचार को पहले समझ लीजिए। अगर दो व्यक्ति आपस में बातचीत कर रहे हैं तो यह अंतर्वैयक्तिक संचार होगा, और अगर एक समूह आपस में बात कर रहा है तो वह अंतर्वैयक्तिक संचार समूह कहलाएगा। समूह संचार भी एक प्रकार है, और ये तब है जब हम किसी विशेष समूह के लिए कोई सूचना भेजना चाहते हैं। जैसे कि इस समय मैं आपको वीडियो पर जो बता रहा हूं, ये विद्यार्थियों के समूह को बता रहा हूं, एक विशेष समूह को जो कक्षा 12वीं का छात्र है, तो इसलिए ये जो है समूह संचार की श्रेणी में आएगा। और आखिरी है जनसंचार। जनसंचार मतलब संपूर्ण मनुष्यों के लिए, पूरे देश के लिए, संसार के लिए, विश्व के लिए। जिस तरह इस समय कोरोना वायरस फैला हुआ है और उसके बारे में सारी दुनिया के लोगों को जागरूक बनाने के लिए बहुत सारे सूचनाएं या टीवी पर, टेलीफोन पर, मोबाइल पर और आपस की बातचीतों में जो है वो दिया जा रहा है। अब आते हैं प्रश्न आठवें पर, और ये प्रश्न है डिकोडिंग से आप क्या समझते हैं? उत्तर है डिकोडिंग का तात्पर्य है प्राप्त होने वाले संदेशों में निहित अर्थ को समझ लेने की कला। डिकोडिंग अंग्रेजी का शब्द है, कोड और डिकोड। जब हम किसी विशेष अर्थ के रूप में कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं तो वह उसका कोड कहलाता है, और इस कोड को समझ लेना, जान लेना ही डिकोडिंग है। तो कभी कभी फौजी माध्यमों में कोई संदेश दूसरा न पहचान ले, न जान ले, तो उसके लिए कोड की भाषा में संदेश भेजे जाते हैं, और जब उसको डिकोड कर लिया जाता है तो वह डिकोडिंग कहलाती है, अर्थात उसके अर्थ को जान लेना। और अब प्रश्न नौवां, फीडबैक की क्या महत्ता है?
यह भी एक अंग्रेजी भाषा का शब्द है जो जनसंचार में आया है और ज्यादातर इसी तरह प्रयोग होता है। फीडबैक एक महत्वपूर्ण संचार तत्व है। फीडबैक के जरिए ही यह पता चल पाता है कि संचारक ने जिस अर्थ के साथ संदेश भेजा था, प्राप्तकर्ता या ग्राहक ने उसे उसी अर्थ में ग्रहण कर लिया है। ग्राहक यानी ग्रहण करने वाला। एक होता है संदेश भेजने वाला और दूसरा होता है उस संदेश को ग्रहण करने वाला, रिसीवर। तो ये जो फीडबैक है कि जो जिसने आपका संदेश प्राप्त कर लिया है वो बताता है कि मुझे यह संदेश मिल गया है और उसके अनुसार मुझे जो काम करना है मैं उसको इस तरह से करूंगा। तो वह फीडबैक देता है और उससे ये बात जाहिर हो जाती है कि उसने संदेश को ठीक तरह से समझ लिया है। अब आते हैं प्रश्न 10वें में, शोर से क्या अभिप्राय है? तो उत्तर है, संचार प्रक्रिया के दौरान बहुत सी बाधाएं सामने आ जाती हैं। इन बाधाओं को ही संचार की भाषा में शोर कहा जाता है। प्रश्न है 11वां, सांकेतिक संचार के बारे में आप क्या जानते हैं? इसका उत्तर है, संकेतों के माध्यम से विचारों का आदान प्रदान सांकेतिक संचार कहा जाता है। संकेत के माध्यम से, संकेत भी यहाँ पर वही कोड वाली लैंग्वेज का ही इसका तात्पर्य है कि हम जब चाहते हैं कि जो मैसेज हम भेज रहे हैं, जो संदेश भेज रहे हैं, उसको केवल वही आदमी समझे जिसके लिए वह भेजा जा रहा है, तो हम आपस में मिल करके उसके लिए कोई संकेत भाषा का एक कोड तैयार कर लेते हैं, बता देते हैं कि इसका ये तात्पर्य है। तो जब हम उस कोड को, उस संकेत को, उसकी भाषा को संदेश में भेजते हैं तो सामने वाला समझ जाता है कि इसका क्या तात्पर्य है, और दूसरे उसको नहीं समझ पाते क्योंकि उन्हें उसके वास्तविक अर्थ का पता नहीं होता। और अब हम आते हैं प्रश्न 12वें पर, अंतर्वैयक्तिक संचार क्या है? इसे मैं पहले भी बता चुका हूं, पर फिर बताता हूं कि जब दो व्यक्ति आपस में आमने सामने उपस्थित रहते हुए संचार करते हैं तो उसे अंतर्वैयक्तिक संचार कहते हैं। और 13वां प्रश्न, साक्षात्कार में कौन से संचार कौशल की परीक्षा होती है? जब हम कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं उस समय हमारे अंदर संचार के कौन से कौशल की परीक्षा ली जाती है? तो इसका उत्तर है कि उस समय जो है वो अंतर्वैयक्तिक संचार की जो कला है, कौशल है, उसकी परीक्षा होती है कि जहां पर आपसे पूछा जा रहा है, आप उत्तर दे रहे हैं, कितना अच्छा उत्तर दे रहे हैं, प्रश्न पूछने वाला कितने बेहतर तरीके से प्रश्न कर रहा है ताकि वह जो जानना चाहता है उसकी शब्दावली उस बात को ठीक तरीके से प्रस्तुत कर रही हो, उसका अर्थ खोल रही हो, ताकि जवाब देने वाले को कोई संदेह न रहे। प्रश्न 14वां, जनसंचार की कोई एक प्रमुख विशेषता बताइए। उत्तर है, जनसंचार माध्यमों के जरिए प्रकाशित या प्रसारित संदेश सार्वजनिक प्रकृति वाले होते हैं। एक बताना था तो एक ये है कि जब जनसंचार के माध्यम यानी अखबार में कोई चीज प्रकाशित की जाए, टेलीविजन पर कोई चीज बताई जाए, तो ये सार्वजनिक प्रकृति के हैं, इनकी जो नेचर है वो है सार्वजनिक, पब्लिसाइज करना, कि ये किसी एक के लिए नहीं है, किसी से छुपाने के लिए नहीं है, सबके लिए है। और प्रश्न 15वां है, संचार के प्रमुख कार्य बताइए। तो इसका उत्तर है, संचार के प्रमुख कार्य हैं सूचना, abhivyakti, सामाजिक संपर्क, प्राप्ति, नियंत्रण, समस्या समाधान, प्रतिक्रिया आदि। अब हम 16वें प्रश्न पर आते हैं और इसमें पूछा गया है कि जनसंचार के प्रमुख कार्य बताइए। उत्तर है, जनसंचार के प्रमुख कार्य हैं सूचना प्रदान करना, शिक्षित करना, जागरूक बनाना, मनोरंजन करना, निगरानी करना तथा विचार विमर्श के लिए मंच उपलब्ध कराना। ये जनसंचार के प्रमुख काम हैं। इसलिए हम देखते हैं कि टेलीविजन पर जो है वहाँ डिस्कशंस हो रहे हैं, किसी विषय को जो देश का एक ज्वलंत सब्जेक्ट है, टॉपिक है, उस पर उसके विशेषज्ञ विद्वानों को बुला करके बातचीत की जा रही है ताकि लोग उसको ठीक तरीके से समझ सकें। अखबारों में लोगों के बीच में प्रश्न किए जाते हैं, लोग उस पर अपने जवाब देते हैं, अपनी राय बताते हैं, अपना मत बताते हैं। तो ये सब सार्वजनिक जनसंचार के कार्य हैं। अब आता है प्रश्न 17वां, संपादकीय विभाग के कार्य बताइए। संपादकीय विभाग जो है वो देखिए अखबारों में भी होता है, पत्रिकाओं में भी होता है और टेलीविजन के जो चैनल्स हैं वहां भी एडिटोरियल डिपार्टमेंट होता है। पर इनके अपने अपने माध्यम के अनुसार से कुछ कामों में एक विशिष्टता आ जाती है, लेकिन ज्यादातर काम एक से होते हैं। तो यहां पर हम बताएंगे कि संपादकीय विभाग के जो कार्य हैं वो क्या है। वो है खबरों, सूचनाओं, लेखों, संपादकीय अग्रलेखों तथा फीचर आदि को उपयुक्त स्वरूप प्रदान करना। संपादक के पास बहुत सारी सामग्री लेखकों के द्वारा, संवाददाताओं के द्वारा भेजी जाती है। टेलीविजन के चैनलों के लिए भी उनके रिपोर्टर्स वो सामग्री भेजते हैं, लेकिन एडिटोरियल स्टाफ जो है, संपादकीय विभाग का जो स्टाफ है, वो देखता है कि इसमें से कौन सी चीज अनुपयुक्त है, उसे काट दिया जाए, छांट दिया जाए, या कौन सी चीज इसमें जोड़ दी जाए तो ये और बेहतर तरीके से इसकी abhivyakti होगी। तो ये सारा कार्य करने के बाद जब उसे प्रस्तुत करने के योग्य बना दिया जाता है तो वही संपादकीय कौशल होता है। 18वां है, उदंत मार्तंड साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन कब और कहां हुआ था? ये उदंत मार्तंड जो अखबार है, ये पहला समाचार पत्र हिंदी भाषा का माना जाता है। तो इसका सन 1826 में यह कोलकाता से इसका प्रकाशन हुआ था और इसके संपादक होते थे जुगल किशोर। प्रश्न 19वां है, भारत में पत्रकारिता की शुरुआत कब हुई? उत्तर है, भारत में पत्रकारिता की शुरुआत सन 1780 में हुई थी और इसकी शुरुआत एक अंग्रेज जेम्स ऑगस्ट हिक्की के बंगाल गजट ने की थी। यानी पहले अंग्रेजी में अखबार निकला है, बाद में हिंदी में हमने अपनी भाषा में निकाला। और प्रश्न 20वां आज के एपिसोड का आखिरी सवाल है, स्वाधीनता से पहले वाले समय के कुछ प्रमुख पत्रकारों के नाम बताइए। तो इसका उत्तर है कि स्वाधीनता हमने पाई है 1947 में। 1947 से पहले जब देश की आजादी का संघर्ष चल रहा था और पत्रकारिता का बड़ा महत्व था और पत्रकार अपने प्राणों की बाजी लगा करके देश की स्वाधीनता के पक्ष में अपना योगदान कर रहे थे, उस समय के जो महानतम पत्रकार हैं उनमें से कुछ नाम हम आपको बताते हैं। ये हैं गणेश शंकर विद्यार्थी। ये तो शहीद भी हुए थे महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे और इन्होंने बहुत योगदान दिया। माखनलाल चतुर्वेदी जी जो हैं वो कवि थे, पर उन्होंने कर्मवीर नाम का समाचार पत्र भी निकाला था और उसके जरिए उन्होंने स्वाधीनता संग्राम में सहयोग किया था। प्रताप नारायण मिश्र, शिवपूजन सहाय और राम वृक्ष बेनीपुरी भी, जिनकी रचनाएं आप अपने पाठ्य पुस्तक में पढ़ते भी हैं, ये भी अपने समय के जाने माने पत्रकार रहे हैं। तो यह था हमारा आज का जनसंचार और माध्यम विषय पर केंद्रित 20 प्रश्नों की प्रश्नावली पर आधारित उत्तरों वाला एपिसोड। कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।